मराठी मुद्दा छोड़ अब हिंदुत्व की राजनीति करेंगे राज ठाकरे, क्या भाजपा का मिलेगा साथ? एक समय में bjp और प्रधानमंत्री के कट्टर आलोचक माने जाने वाले महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के नेता राज ठाकरे के सुर इन दिनों बदले बदले से नजर आ रहे हैं। महाराष्ट्र में shivsena की सरकार गिरने के बाद से राज ठाकरे bjp नेताओं के संपर्क में हैं। कभी मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटाने की मांग पर shivsena को घेरने वाले ठाकरे ने इसी मुद्दे पर यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ की तारीफ की है। राज ठाकरे के इस कदम के महाराष्ट्र की राजनीति में कुछ अलग ही मायने निकाले जा रहे हैं। प्रदेश के राजनीतिक हलकों में उनके इस कदम को bjp से उनकी नजदीकियों को जोड़कर देखा जा रहा है। कयास लगाए जाने लगे हैं कि वे अब हिंदुत्व की राह लेंगे। वैसे भी उनका मराठी मुद्दा अब फुस हो चुका है। देखा जाए तो पिछले कई महीनों से राज ठाकरे खुद को हिंदुत्व के नेता के तौर पर स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि महाराष्ट्र की सियासत में shivsena के हिंदू वोटों को अपने पाले में लाया जा सके। पीएम मोदी के विरोध और congress के समर्थन में प्रचार कर चुके राज ठाकरे की राजनीति में आए हालिया बदलाव को उनकी पार्टी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना और bjp के बीच बढ़ती नजदीकियों के रूप में देखा जा रहा है। महाराष्ट्र की राजनीति में कभी मराठी मानुस और कट्टर हिंदुत्व की समर्थक माने जाने वाली shivsena के हिंदुत्व के मुद्दों पर पकड़ ढीली होने से राज ठाकरे को फ्रंट फुट पर खेलने का मौका मिल गया है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि राज ठाकरे का हिंदुत्व एजेंडा अचानक नहीं बल्कि सोच समझकर उठाया गया कदम है। उनके इस कदम को मनसे के राजनीतिक विस्तार से भी जोड़कर देखा जा रहा है। माना जा रहा है कि हिंदुत्व आधारित राजनीति से mns की गैर मराठी वोटरों के बीच भी स्वीकार्यता बढ़ेगी। मुंबई में 26 प्रतिशत मराठी वोटर्स हैं, जबकि बाकी चौंसठ प्रतिशत में उत्तर भारतीय, गुजराती और अन्य शामिल हैं। इसकी एक और बड़ी वजह मनसे की उत्तर भारतीय विरोधी पार्टी होने की इमेज को धोने की कोशिश भी है। कभी अपने ही धुर विरोधी रहे दल congress और एनसीपी से हाथ मिलाने के बाद उद्धव ठाकरे के समर्थक भी खुद को असहज महसूस कर रहे हैं। इसी बीच राज ठाकरे को हालिया राजनीतिक अवसर का फायदा उठाने का मौका नजर आया। दूसरा कारण यह है कि congress और एनसीपी से गठबंधन की वजह से shivsena को हिंदुत्व पर अपने रुख को भी नरम करना पड़ा। shivsena हाल ही के दिनों में लाउडस्पीकर से अजान पर रोक लगाने के विवाद से लेकर हनुमान चालीसा के पाठ के मुद्दे पर दोराहे पर खड़ी नजर आई है। जानकारी हो कि राज ठाकरे ने हाल ही के दिनों में कट्टर हिंदुत्व की राह पर चलते हुए shivsena की सरकार को परेशानी में डाल दिया था। उन्होंने महाराष्ट्र सरकार से मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटाने की मांग कर डाली थी। उन्होंने हनुमान जयंती के मौके पर पुणे में मनसे कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में हनुमान चालीसा का पाठ भी किया था। इसके बाद उद्धव सरकार को अल्टीमेटम भी दिया था। इसके विरोध में उन्होंने औरंगाबाद में रैली भी की थी। यह सब देखते हुए ऐसा कहा जा सकता है कि वे अब हिंदुत्व की राह पर चलने वाले हैं।